हाल ही में बॉलीवुड के खिलाड़ी अक्षय कुमार को राष्ट्रीय पुरस्कार से नवाजा गया था। ये पहला मौका था जब अक्षय को राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया। उन्हें यह सम्मान उनकी फिल्म रूस्तम और एयरलिफ्ट के लिए दिया गया था। अक्षय पिछले कई सालों से सामाजिक मद्दों और बायोपिक जैसी फिल्मों में काम कर रहे हैं, जो समाज को कोई न कोई महत्वपूर्ण संदेश देती है। अक्षय की पिछली रिलीज फिल्म टॉयलेट एक प्रेम कथा। इस फिल्म में अक्षय ने साफ सफाई और शौचालय जैसी विकट समस्या पर रोशनी डाला। अब फिर एक बार पैडमैन के साथ एक महत्वपूर्ण मुद्दे को फिल्मी पर्दे पर उतारने की कोशिश अक्षय कर रहे हैं। बता दें कि अक्षय कुमार को दुनिया का पहला सुपरस्टार घोषित कर दिया गया है। अक्षय को यह खिताब कोई और नहीं बल्कि रियल लाइफ पैडमैन अरूणाचलम मुरुगनाथन ने दिया है। अरूणाचलम मुरुगनाथन खुद की जीवनी पर बन रही फिल्म से बेहद खुश हैं। अपने उत्साह को ट्वीटर पर बयान किया है अरूणाचलम मुरुगनाथन ने। मुरुगनाथन ने लिखा है, अक्षय कुमार दुनिया के पहले सुपरस्टार बन चुके हैं, जिन्होंने स्त्रियों के मासिक धर्म स्वच्छता जैसी मुद्दे पर बात की है। मैं खुश हूं कि अक्षय कुमार मेरा किरदार निभा रहे हैं। मुरुगनाथन के ट्वीट का जवाब देते हुए अक्षय कुमार ने भी ट्वीट किया और लिखा, मैं भी बेहद खुश हूं कि मुझे यह किरदार निभाने का मौका मिला। उम्मीद करता हूं कि इस फिल्म के बाद समाज में कुछ बदलाव आए और इस मुद्दे पर भी लोग बातें करें। डेढ़ अक्षय कुमार, हम भी यही उम्मीद करते हैं, क्योंकि आपकी मेहनत और लगन कभी व्यर्थ नहीं जाएगी। इस फिल्म में अक्षय के साथ सोनम कपूर और राधिका आप्टे भी है। फिल्म की प्रोड्यूसर ट्विंकल खन्ना है। इस फिल्म के साथ ही सालों बाद अक्षय और ट्विंकल एक साथ काम कर रहे हैं। फिल्म 26 जनवरी 2018 को रिलीज होगी।